हलो हम जो तो रेंट का घर लेना चाहते है 2-3 मता जो सब मकाम देख कर भी आये लेकिन वो कुछ मसला हो जाला जिसके विए से जो घर लेना नहीं हो रहा और आमनी के पास से रुकी वी है तो इसके जिवताजी कि राय कर देखाए है तीब शुक्रिया शुक्रिया और वो पाकिस्तान के उगए के खुटूब थे बहुत उचा मुकाम लगए निनको अता किया और मुझे उनसे भी फैद हुआ मेरे पीर मुर्शद के जरीए से भी और मुबशरात के और सचे खाबों के जरीए से भी मुझे उनसे बहुत फैद हुआ तो डाक्टर अब्दूली आर्फी रहमतुलाले जनकी बड़ी मारूफ जमाना किताब भी उस्वाय रसूलिया अकरम सल्ल्लाहु अलिवसल्म ये सुन्नते तमाम सुन्नते नबी का तर्ज जिन्दगी सब इस किताब में जमा किया कई जबानों के अंदर इस किताब है तो वो जो जाती घर के लिए बड़ी तरगीम दिया करते थे कि अपना घर खरीदो और अल्लाह से अपना घर मांगो तो कि अल्लाह के खजाने बड़े वसी हैं आप अपने वसायल को ना देखो, लल्लाह तबारिक और जाले की शान और अजमत को तेख के अखरत का घर तो मांगते हैं द् extremes listening ऑपनी शवाँगो अपना घर मांगा करो तो अल्लाह तो आप्छाला कहांसे देता है विए तो लल्ला का काम है तो मांगना फकीर जो बाश्या से जाके मांगा लेता ये नहीं सोचता कि बाश्या के ख़दाने में होगा कि नी होगा लहाज़ जो फकीर अपने फकर को देखता नहीं है यार मेरे पले कुछ है नहीं कि क्या मांगो इसलिए आप रेंटर के घर के बजाए है आप अपने जाती घर की बात करें अपना घर मांगें तो खेर अपको आपका जाती घर भी दे दे वसी, कुशादा और बाबरकत और आफित वाला घर अपको अता कर दे पढ़ने के लिए आप नोट कर ले हैं पढ़ने के लिए आपको रेंट का घर तो मिलेगा है मिलेगा, इंशाला आपको जाती घर भी मिल जाएगा बहुत खुब, बहुत शुक्री है